गागरा परखंड में आगामे 19 माई को दूसरे चलन में होने वाले पंचाय चुनाव को मत्दे नजर गागरा पुलिस द्वारा 40 बाइक को पकड़ा गया है इस संबंद में थाना परभारी अभिनया कुमार ने पता है कि चुनाव कार के लिए ग्रामनों की बाइक ली गई है जिसे मत्दान संबंद होने के बाद आगामे 20 माई को ग्रामनों को सुपूर्ट कर दिया जागा ग्रामनों को बाईक के चुनावकार में लगाया जाने को लेकर प्रति दिन दो सोगा भत्ता देने का प्राधान है जिसके लिए मोटर साइकल मालिक द्वारा आवस्टक दस्तावेज घागरा थाने में जमा करने होंगे इधर बाइक को पुलिस द्वारा चुनावकार में लिये जाने के संबंध में वीडियो से निर्वाची पतादिकारी विश्णु देव कर्षप से पूशे जाने पर बताए कि पुलिस चुनावकारी को लेकर ग्रामनों से थाना में बाइक जमा कराई है जिससे चुनावकारी में पुलिश द्वारा अपनी आवसकता अनुसार प्रयोग में लाय जाएगा मालमों की पहली बार त्रियस्तरी पंचा चुनावकारे संपन कराने के लिए ग्रामिनों की बाइक पुलिश द्वारा ली गई है जिससे सांति पुन वस्तृरक्षा के साथ चुनावकारे संपन कराय जा सके चुनावकारे में बाइक के प्रयोग के लिए घागरा थάνा गेट के सामने पुलिश द्वारा बाइक शालकों को रोग कर बाइक थाना में जमा कराए गई मालुम होगी घागरा प्रखंड में आगामी 19 माई को द्वीती चरण में होने वाले पंचायत चुनाव के लिए कुल 239 मतान केंद्र है मतान कारे संपन कराने हेतु प्रसासन द्वारा प्रखंड छेतर में 18 कलस्टर एवं 32 सेक्टर बना गये है जहां से निर्धालित अवधी तक मतान कारे के लिए मतान करमी मतान केंद्र तक पहुचेंगे घागरा गुमला से संजय मिस्रा की रिपोर्ट